नमस्कार साथियों, कैसे हो आप सब? बढ़िया, एकदम मस्त। आपकी पढ़ाई भी बड़ी मस्त चल रही होगी, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ। साथियों, हम पढ़ रहे हैं question bank solution और question bank solution में हमने दो लेक्चर पढ़ लिए हैं alcohol, phenol और Ether के। एक्चुअल में दो लेक्चर में कंप्लीट हो जाता, लेकिन पिछले लेक्चर में अचानक लास्ट में जो है लाइट चली गई थी, पावर ऑफ हो गया था, इसलिए जो है एक दो क्वेश्चन बच गए थे, उनके बारे में चर्चा कर लेते हैं। साथियों, इसके बाद में हम पढ़ेंगे एल्डिहाइड, कीटोन और अम्ल के बारे में, कार्बोक्सिलिक अम्ल के जो चैप्टर हैं उसके question bank solution के बारे में चर्चा करेंगे। फिर नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिक, उसके बारे में चर्चा करेंगे। और फिर लास्ट में आपकी यूनिट बचेगी, यूनिट सेकंड और यूनिट थर्ड, ये और बची हैं। बाकी सारी यूनिट के मैंने question bank solution करवा दिए हैं। आप जो है प्लेलिस्ट में जाके आराम से देख सकते हो, है ना। प्लेलिस्ट में सभी यूनिट की मैंने सीरीज़ दे रखी है, सभी को प्लेलिस्ट में लगा रखा है। 2022 question bank solution class twelfth playlist है, उसमें आपको सभी वीडियो मिल जाएंगे। चलिए शुरुआत करें alcohol के निर्जलीकरण की क्रियाविधि। जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है साथियों, alcohol का क्या हो रहा है? निर्जलीकरण। ये है भाई साहब alcohol. कौन सा alcohol है? Ethyl alcohol, C H three C H two O H. Okay, क्या हो रहा है? Concentrate H two S O four की प्रेजेंस में 160 से 170 डिग्री सेल्सियस पर क्या बन रहा है? एल्किन बन रहा है। कौन सा एल्किन बना? ये एथिल alcohol लिया तो एथिलीन बना, C H two double bond C H two. यहाँ से तो निकला हाइड्रोजन, कम पड़ा, और यहाँ से ओ एच आपका ये, तो यहाँ पे क्या है? C H two double bond C H two plus H two O. तो ये तो सिर्फ हुई रिएक्शन, मेरी बात सुनना, ये जो ये जो हुई सिर्फ क्या हुई? रिएक्शन हुई। एथिल alcohol का निर्जलीकरण करवाया, एक वाटर मॉलिक्यूल निकला और एल्किन बना, ये हो गया निर्जलीकरण। इसमें से वाटर मॉलिक्यूल निकल गया, इसका क्या हो गया? निर्जलीकरण। H two S O four द्वारा उत्प्रेरित C two H five O H का एथिलीन में निर्जलीकरण निम्न समीकरण के अनुसार होता है। अब ये जो निर्जलीकरण हो रहा है, आपने रिएक्शन तो एक देख ली, लेकिन भाई साहब ये रिएक्शन कितने स्टेप में हो रही है? तीन स्टेप में हो रही है रिएक्शन। कितने स्टेप में? तीन स्टेप में। देखिएगा ध्यान से, इससे ये बनना तीन स्टेप में हो रहा है। तीन स्टेप में कैसे हो रहा है? देखो, सबसे पहले तो क्या हो रहा, ध्यान से देखना, हम्म ये तीन स्टेप दिख रहा होगा क्लियर। तीन step, step first, step second और ये स्टेप थर्ड। जो अपनों ने एथिल alcohol से एथिलीन बनाया वो तीन स्टेप में हो रहा है।
सबसे पहले एथिल alcohol का प्रोटोनीकरण क्या होगा, ये पकड़ा अपनों ने एथिल alcohol, इस पर किसका अटैक करवाया, प्रोटॉन का, क्योंकि अम्ल की प्रेजेंस में हो रही है तो अम्ल क्या दे रहा, प्रोटॉन दे रहा। ये प्रोटॉन कहाँ से मिला, एच टू एस ओ फोर से मिला अपने को। कहाँ से मिला, एच टू एस ओ फोर से। ये एच प्लस कहाँ चला गया, यहाँ पर। तो यहाँ पर जाते ही इस ऑक्सीजन ने अपना इलेक्ट्रॉन का जोड़ा इस हाइड्रोजन को जोड़ने के लिए दिया, एच प्लस को जोड़ने के लिए दिया। तो इस ऑक्सीजन पर क्या आ जाएगा, प्लस चार्ज आ जाएगा, ठीक है। C H three C H two ऐसा कैसे लिख दिया अपनों ने, as it is C H three C H two as it is ऐसा कैसे लिख दिया। और ये ऑक्सीजन और एक एच तो पहले से जुड़ा हुआ है और हमने एक एच और जोड़ दिया, एक एच और जोड़ दिया हमने, और इसके ऊपर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। तो इसके ऊपर दो लोन पेयर, दो लोन पेयर में से एक तो इधर जोड़ने में काम आ गया, तो एक लोन पेयर और बचा इसके पास, इस ऑक्सीजन के पास, यहाँ तक। तो ये प्रोटोनीकृत alcohol बन गया। स्टार्टिंग ये प्रोटोनीकृत alcohol को कहाँ रखा आपने, यहाँ पर। और जैसे ही यहाँ सेकंड स्टेप में क्या किया, जो अब एच टू ओ को बाहर कर दिया, तो ये वाला जो बॉन्ड है ये लोन पेयर के रूप में इस ऑक्सीजन के पास आ जाएगा। तो ध्यान से देखना, ये एच और ये ओ और ये एच, ठीक है, एक लोन पेयर तो ऑलरेडी इसके पास है, और ये ये वाला बॉन्ड यहाँ पर आ गया, तो एक लोन पेयर और हो गया, मतलब ये पूर्णतः एच टू ओ का मालिक्यूल बन गया, ये एच टू ओ हो गया। और यहाँ पर ये इधर से बॉन्ड इधर गया, तो इस कार्बन के ऊपर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। तो ये हो गया आपका C H three C H two carbocation, ethyl carbocation भी कह सकते हैं इसको। अब जैसे आपका एथिल कार्बोकेटायन बना, इसमें से इस सी एच थ्री को मैंने ऐसे दिखा दिया, इस सी एच थ्री को एच सी एच टू लिख दिया, और ये सी एच टू पॉजिटिव ऐसा कैसे लिखा हुआ। इसमें से क्या किया, ये H प्लस निकला वापस, जो H प्लस अपनों ने यहाँ पर यूज में लिया था वो भी निकाल दिया, तो H प्लस अपना निकला यहाँ पर। तो जैसे H प्लस निकलेगा, ये H प्लस निकलेगा, ये वाला बॉन्ड जो है ध्यान से देखना, ये C, ये H, ये H, ये H, ये सी एच टू पॉजिटिव, ठीक है। कौन सा भी हाइड्रोजन निकाल दो, जैसे अपन H प्लस निकालेंगे ये बॉन्ड कहाँ आ जाएगा, यहाँ पर, और ये पॉजिटिव चार्ज क्या हो जाएगा, कैंसिल। तो ये हो जाएगा C H two double bond C H two, और ये H प्लस निकल गया। अब इसकी थ्योरी देखते हैं अपन। एथिल alcohol का प्रोटोनीकरण, ये एथिल alcohol है, इसका क्या प्रोटोनीकरण, H प्लस जुड़ा। ऑक्सीजन पर एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म की उपस्थिति के कारण alcohol दुर्बल क्षार के रूप में व्यवहार करते हैं, इस कारण ये प्रबल अम्ल के साथ क्रिया कर ऑक्सोनियम आयन बनाते हैं। पहली स्टेप पूरी हो गई। स्टेप सेकंड, कार्बोकेटायन का बनना। उच्च ऋण विद्युतीय ऑक्सीजन पर धनावेश के कारण, इस पर जैसे धनावेश आया इसको गुस्सा आ गया, इस इस ऑक्सीजन को गुस्सा आ गया, ये इधर से साझे की इलेक्ट्रॉन जोड़ी को इधर खींचेगा और वापस इसके बाद अपने दो लोन पेयर पूरा कर लेगा और इस कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो उच्च ऋण विद्युतीय ऑक्सीजन पर धनावेश के कारण सीओ बंध दुर्बल हो जाता है। ये सीओ बंध, ये वाला कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में बंध है, सीओ बंध दुर्बल हो जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप ऑक्सोनियम आयन सहजता से एच टू ओ अणु त्याग कर एथिल कार्बोकेटायन बनाता है। ये बन गया एथिल कार्बोकेटायन।
अब ये एथिल कार्बोकेटायन से एथिलीन का बनना, ये एथिलीन बन रहा है। पद सेकंड में बना कार्बोकेटायन, ये कार्बोकेटायन है एक क्रियाशील प्रजाति है जो तुरंत प्रोटॉन त्याग कर क्या एथिलीन अणु बनाता है। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, alcohol का निर्जलीकरण की क्रियाविधि। एक्चुअल में ये रिएक्शन जो है, ये रिएक्शन तो बहुत सिंपल है, ये रिएक्शन तो इतनी सी है, ये रिएक्शन है, इस रिएक् इससे ये बन रहा है। ये कितने स्टेप में बन रहा है? तीन स्टेप में बन रहा है। कितने स्टेप में? तीन स्टेप में। तो इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, ये पिछले लेक्चर में अधूरा रह गया था। हम्म, अब है अगला क्वेश्चन आपका, ये क्वेश्चन बचा हुआ था। phenol की, phenol की सांद्र एच टू फोर की उपस्थिति में सांद्र एच एन ओ थ्री के साथ अभिक्रिया करने पर क्या बनता है? तो टू फोर सिक्स ट्राई नाइट्रोफिनॉल बनता है, जिसे पिक्रिक अम्ल भी कहते हैं। इस एच एन ओ थ्री को अपन एच ओ एन ओ टू लिखेंगे तो भी चलेगा, चलेगा ना एच एन ओ थ्री को। तो हर जगह क्या है, यहाँ पर अंडरस्टूड है कि एच लगा हुआ है, हर जगह एच रहता है, C H C H C H मालूम होगा आपको, यहाँ सी ओ एच है। होगा क्या कि अगर आपको यहाँ से एच एन ओ थ्री के साथ निकल रिएक्शन करवानी तो क्या निकल रहा है भैया, क्या निकल रहा है? एच टू निकल रहा है। तो ऐसे समझ लेते हैं अपन, एच और ये ओ एच, एन ओ टू जोड़ना है अपने को, H O H, H O H. तो तीन जगह से आ, इनका हाइड्रोजन प्रतिस्थापित हुआ और उनकी जगह क्या लगा, एन ओ टू ग्रुप लगा। तो ये थ्री एच टू निकल गया और इन, इन तीन पोजीशन पर क्या जुड़ गया, एन ओ टू ग्रुप जुड़ गया। तो इसको कहेंगे अपन, यहाँ से नंबरिंग शुरू करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, टू फोर सिक्स ट्राई नाइट्रोफिनॉल, है ना। ये क्या है, ये phenol है। और phenol के कौन कौन सी पोजीशन पे अपनों ने एन ओ टू जोड़ा, दूसरी पोजीशन, चौथी पोजीशन और छठवीं। तो इसका नाम हो गया टू फोर सिक्स ट्राई नाइट्रोफिनॉल या फिर पिक्रिक अम्ल नाम हो गया। स्क्रीनशॉट लीजिए, इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, phenol की अपन किसके साथ में क्रिया करवा दो, जिंक के साथ, जिंक चूर्ण के साथ अभिक्रिया करवा दो phenol की। ये phenol है जिंक के साथ। इस रिएक्शन को आप चाहो तो ऐसे भी बता सकते हो, C six H five O H plus Z N, गर्म कर रहे हैं अपन तो ये ओ और ये जेड एन निकल जाएगा, ये क्या हो जाएगा C six H six plus Z N O. इसको ऐसे भी बता सकते हो। मेरी बात सुनना, यहाँ से ऑक्सीजन हट गया और ये Z N Z N O निकल गया, तो ये हाइड्रोजन डायरेक्ट रिंग से जुड़ गया, ये क्या बन गया, बेंजीन बन गया। तो जिंक चूर्ण के साथ क्रिया करवा देते हैं तो phenol का क्या खींच लेगा, ये जिंक ऑक्सीजन खींच लेगा। तो जिंक चूर्ण के साथ आश्रित करने पर phenol क्या बना देता है, बेंजीन बना देता है। phenol से बेंजीन का बनना बताया गया है।
अगली रिएक्शन है एक और, phenol से क्या बन रहा, आप पैराक्रिसॉल कैसे बनाएंगे, phenol से पैराक्रिसॉल कैसे बनाएंगे। तो ये phenol है भैया, इसकी रिएक्शन किसके साथ में करवा दो, मेथिल क्लोराइड के साथ करवा दो, करवा देंगे, अपना ही राज चल रही है, मेथिल क्लोराइड के साथ करवा दो भैया। तो यहाँ पर अंडरस्टूड है कि क्या है, एच लगा हुआ है, दिख रहा है होगा आपको, हर जगह सी एच सी एच रहता ही है, आपको मालूम है। क्या होगा, यहाँ का एच और यहाँ का सी एल हटा दो, ये सी एच थ्री कहाँ जोड़ दो, इस जगह जोड़ दो। ये पोजीशन इसके सापेक्ष कौन सी है, पैरा, तो इसको क्या बोलेंगे, पैराक्रिसॉल। और अगर इस पोजीशन पे जुड़े, इस पोजीशन पे जुड़े C H three O H, तो इसको कहते हैं आर्थोक्रिसॉल, आर्थोक्रिसॉल। और आर्थोक्रिसॉल की कंडीशन में यहाँ का एच और ये सी एल निकलेगा और इस जगह, इस एच की जगह क्या जुड़ जाएगा, सी एच थ्री जुड़ जाएगा। तो ये पैराक्रिसॉल है, ये आर्थोक्रिसॉल है। कौन सी अभिक्रिया है, फ्रीडल क्राफ्ट। निर्जल एल्यूमिनियम क्लोराइड की उपस्थिति में मेथिल क्लोराइड, मेथिल क्लोराइड कौन है, सी एच थ्री सी एल के साथ phenol अभिक्रिया करके पैराक्रिसॉल बनाता है। ये बन रहा है पैराक्रिसॉल, मेजर प्रोडक्ट यही है, तो पैराक्रिसॉल बनता है। समझ में आया? चलिए बहुत बढ़िया, समझदार बच्चे सभी। <coughs> साथियों, थोड़ा स्वास्थ्य की प्रॉब्लम होने के बावजूद मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करवा रहा हूँ। ये alcohol, phenol और Ether के तीन लेक्चर में पूरा हुआ। हालांकि ये दो लेक्चर में पूरा हो जाता, लेकिन पिछले लेक्चर में क्या हुआ कि लास्ट में पावर ऑफ हो गया था, जिसके कारण वीडियो पूरा नहीं हो पाया था। तो आज इस लेक्चर में हमने क्या पढ़ा, phenol की रिएक्शन देखी, ठीक है। phenol से क्या बना, पैराक्रिसॉल बना। फिर हमने phenol से क्या देखा, बेंजीन बना, ये रिएक्शन देखी, जिंक चूने के साथ रिएक्शन करवाया। फिर हमने क्या देखा यहाँ पर, अगली रिएक्शन आपकी आ गई, phenol से क्या बना, टू फोर सिक्स ट्राई नाइट्रोफिनॉल बनाया। और एक हमने इंपॉर्टेंट रिएक्शन देखी, कौन सी रिएक्शन है भैया ये, alcohol का निर्जलीकरण की क्रियाविधि। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपके लिए बिल्कुल बेनिफिशियल रहेगा, ठीक है। तो पढ़ाई अच्छे से करिए, मज़े से करिए, एंजॉय के साथ करिए। मैंने एक्चुअल में आपके जो है अब जो है सिर्फ आपके question bank के हैं, सिर्फ चार यूनिट और बाकी है भैया। कितने हैं, चार और है। एक तो unit बारह, unit तेरह, दूसरी और तीसरी, और शायद पांचवी भी है शायद, है ना, पांचवी प्रश्न पाँच यूनिट और बाकी है। सोलह यूनिट में से मैंने अभी तक आपको ग्यारह यूनिट कंप्लीट करवा दिए हैं। अब ये ग्यारह यूनिट के वीडियोज़ आप देखिए, घूमते फिरते कहीं पर भी जाओ, ईयरफोन से अब गाने मत सुनो, chemistry सुनो आप। ओके साथियों, मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रॉब्लम के साथ। और आपका एक फ़र्ज बनता है कि आप इस वीडियो को हर एक स्टूडेंट तक पहुंचा रहे हैं, जिस बच्चे को इस वीडियो की रिक्वायरमेंट है कि मुझे question bank के solution मिल जाए, मुझे question bank के solution मिले तो मिले, उसके साथ में मुझे समझने को भी मिल जाए, उस बच्चे तक आप वीडियो को पहुंचाना आपका कर्तव्य है। आपका बस इतना है कि आपके ग्रुप में जितने आपकी क्लास के बच्चे हैं उनके साथ में शेयर कीजिएगा, ठीक है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय, जय हिंद।